हेलो दोस्तों, मैं prashant आप सभी का अपने YouTube channel equity2commodity में स्वागत करता हूं। तो आज मैं आपको इस वीडियो में बताने जा रहा हूं कि कैसे आप हाई momentum stocks FIND कर सकते हैं फॉर intraday trading. तो intraday trading में सबसे बड़ा दिक्कत क्या होता है हमें momentum stocks को FIND करने में। अगर आप momentum stocks को FIND कर लेते हैं तो आधा काम वहीं पे आपको खत्म हो जाता है और momentum stocks FIND करने के बाद आपको उस स्टॉक्स का एक डायरेक्शन भी क्लियर कट समझ में आ जाता है। momentum stocks FIND कर लिया, वहां से आपको मार्केट का डायरेक्शन पता चल गया, फिर आपको प्रॉफिट बनाना और अपना ट्रेड सेटअप तैयार करना काफ़ी आसान हो जाता है। फिर आप बिना किसी डिफिकल्टी के आप यहाँ से प्रॉफिट जनरेट कर सकते हो। लेकिन momentum stocks FIND करना बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट है और वही चीज़ मैं आपको आसान तरीके से इस वीडियो में बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप सिंपल तरीके से इसको FIND कर सकते हैं। तो चलिए देखते हैं। तो यहाँ पे हम चार्ट पे आ गए और देख सकते हैं आज जो हमने यहाँ पे momentum stocks FIND किया है वह है आपका दीपक नाइट्रेट और इसका डेली चार्ट है। अब यहाँ पे हम इसके फाइव मिनट के चार्ट पे भी आएंगे, लेकिन उससे बड़ा क्वेश्चन क्या है कि हमने दीपक नाइट्रेट को पिक क्यों किया है, कैसे हमने डिसाइड किया है कि दीपक नाइट्रेट जो है आपका momentum stocks है। सबसे पहले वो जानने की ज़रूरत है। तो चलिए वो जानते हैं कि हमने दीपक नाइट्रेट को क्यों पिक किया है momentum stocks के रूप में। तो यहाँ पे मैं आपको डायरेक्ट स्कैनर दिखाता हूँ जहाँ पे आप आसानी से momentum stocks को FIND कर सकते हैं। और यहाँ पे जो हमने स्कैनर फॉर्म किया है वो फॉर्म किया मैकडी और आरएसआई को यूज़ करते हुए, यानी यहाँ पे हमने मैकडी को लिया है और आरएसआई को लिया है। तो सबसे पहले जो आरएसआई है वो आपका 61 से एबव होना चाहिए, पहला कंडीशन ये हो गया। दूसरा, जो मैकडी लाइन है वो मैकडी सिग्नल को क्रॉस करके ऊपर जाना चाहिए। तो इसको हम जब चार्ट पे आएंगे तो वापस से आपको क्लैरिटी के साथ बताऊंगा और इसके बेसिस पे आप आसानी से क्या FIND कर सकते हैं, momentum stocks FIND कर सकते हैं। तो यहाँ पे ज़्यादा कोई कॉम्प्लिकेशंस नहीं है। इस स्कैनर का लिंक मैं अपने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, उस पर क्लिक करके डायरेक्ट आप ये स्कैनर ओपन कर सकते हैं और यहाँ पे आपको लगभग लाइव डेटा मिल जाता है किस किस स्टॉक्स में हमें मोमेंटम देखने को मिला है। बस यहाँ पे अब आपको स्टॉक का सिलेक्शन करना है। तो यहाँ पे हम काफ़ी जो पॉपुलर स्टॉक्स है और दिग्गज स्टॉक्स है उसको हम सिलेक्ट कर रहे हैं। सबसे पहले यहाँ पे हमने अवंती फीड्स को सिलेक्ट किया है, इसके साथ साथ दीपक नाइट्रेट को सिलेक्ट किया और अदानी विल्मर को सिलेक्ट किया। यहाँ पे आप चाहो तो स्टार हेल्थ को कर सकते हो, K P I T, Zee entertainment, Balaji amines, इस तरह के जो पॉपुलर स्टॉक्स है जिनके बारे में आपने सुन रखा है, जिन पे भरोसा है, जिन पे इनसाइडर ट्रेडिंग कम होता है, उन सारे स्टॉक्स को यहाँ पे आपको पिक करना है। तो उन्हीं सारे स्टॉक्स को हमने यहाँ पे पिक कर लिया। अब चलिए इन सारे स्टॉक्स के चार्ट पे वापस से चल के इस कॉन्सेप्ट को और डिटेल से समझते हैं। तो यहाँ पे हम वापस से दीपक नाइट्रेट के डेली चार्ट पे आ गए। अब सबसे पहले यहाँ पे हमें momentum stocks को डेली चार्ट पे आइडेंटिफाई करना होगा और फिर हम ट्रेड एग्जीक्यूट करने के लिए फाइव मिनट के चार्ट पे आएंगे। तो सबसे पहले हमने क्या देखा था, हमने देखा था कि आरएसआई आपका 61 से एबव होना चाहिए, जो कि मॉर्निंग में ओपन होते ही यहाँ पे हमें 61 से एबव देखने को मिल गया था। उसके बाद क्या था, यहाँ पे आप देख सकते हैं मैकडी में आपको ग्रीन लाइन और रेड लाइन देखने को मिलेगा। इसके मैं सेटिंग्स पे आपको दिखाई देता हूँ, देख सकते हैं जो रेड लाइन है वो आपका मैकडी सिग्नल का लाइन है और ग्रीन लाइन जो है वो आपका मैकडी लाइन है। तो जब आपका मैकडी लाइन यानी ग्रीन लाइन रेड को क्रॉस करके ऊपर निकलता है, यहाँ पे आपको बाई करना है, क्लियर कट है। तो आप भी यहाँ पे सेम सेटिंग्स कर सकते हैं, ज़्यादा कोई कंफ्यूजन नहीं होगा। मैकडी लाइन को ग्रीन और मैकडी सिग्नल को आप रेड कर दीजिए। अब यहाँ पे हमारा दोनों चीज़ बनके तैयार है और यहाँ पे देख सकते हैं कि मार्केट ओपन होते ही क्या हुआ, ग्रीन लाइन रेड को क्रॉस करके ऊपर निकला है, यानी आरएसआई और मैकडी दोनों तरफ से हमें सिग्नल्स मिला है कि इस स्टॉक्स में हमें आज मोमेंटम देखने को मिलेगा। और आरएसआई और मैकडी की अगर बात करें तो ये आपका यूनिवर्सल इंडिकेटर है जिसको मैक्सिमम लोग यूज करते हैं, लेकिन गलती कहाँ पे कर देते हैं, इसके इम्प्लीमेंटेशन पे गलती कर देते हैं। तो अब हम इसके इम्प्लीमेंटेशन पार्ट पे आते हैं। इतने तक आपको ज़्यादा कुछ मेहनत नहीं करना, सब कुछ आपको Screener करके दे रहा है, बस आपको वेरीफाई कर लेना है। अब यहाँ के बाद हमने देख लिया कि स्टॉक्स में आज हमें मोमेंटम देखने को मिला मार्केट ओपन होने के साथ ही। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, इसको स्प्लिट स्क्रीन करेंगे और दूसरा चार्ट में हम यहाँ पे फाइव मिनट यूज करेंगे। देख सकते हैं ये ऑलरेडी आपका फाइव मिनट वाला ही है। तो देखिए यहाँ पे क्या है, यहाँ पे हम एक डेली चार्ट ले रहे हैं और दूसरा फाइव मिनट चार्ट ले रहे हैं और दोनों का यहाँ पे हमने सेम सेटिंग्स किया है। तो ये हमें कंफर्मेशन दे दिया कि इस स्टॉक्स में हमें मोमेंटम देखने को मिलेगा। अब हमें intraday trading करना है, तो डेली चार्ट के बेसिस पे हम तो intraday trading नहीं कर सकते, हम क्या कोई नहीं कर सकता है। हमें उसके लिए फाइव मिनट या फिर फिफ्टीन मिनट के चार्ट पे आना पड़ेगा। जो भी टाइम फ्रेम का चार्ट आप यूज कर सकते हैं वो कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। अब यहाँ पे जो हम अपना ट्रेडिंग सेटअप तैयार करेंगे वो किसके बेसिस पे तैयार करेंगे, वो तैयार करना होगा हमें फाइव मिनट के चार्ट के बेसिस पे। तो यहाँ पे मल्टीपल तरीका है। सबसे पहले मार्केट गैप अप ओपन हुआ, पहले कैंडल के हाई को हमने मार्क कर लिया, लो को हमने मार्क कर लिया, क्योंकि पहला कैंडल ओपन होने के साथ ही हमें यहाँ पे ये सारा कुछ दिख गया था डेली चार्ट में। तो उसके बाद देखिए प्राइस दूसरा कैंडल आपका ऊपर निकला है, और तीसरा कैंडल आपका रेड बन गया, कंफ्यूज कर दिया। चौथा कैंडल आपका ग्रीन बना है, लेकिन इन सब में क्या है, long tail at the bottom, that means to काफ़ी हद तक यहाँ पे जो बायर्स है वो क्लियर कट हमें स्ट्रॉन्ग दिख रहे हैं। तो उसके बाद लगभग आप यहाँ पे इस लेवल के आसपास 2080 के करीब आप क्या कर सकते हैं, बाई पोजीशंस अपना इनिशिएट कर सकते हैं। जो लोएस्ट पॉइंट है आपका एसएल बन जाएगा 2060 के करीब और टारगेट प्राइस आप यहाँ पे स्विंग हाई के बेसिस पे आप आसानी से ले सकते हैं, जो कि इस लेवल के करीब। और इस लेवल की अगर हम यहाँ पे बात कर लूँ डेली चार्ट के बेसिस पे 2130 के करीब हमारा टारगेट प्राइस बन जाएगा। फर्स्ट 2130 और उसके बाद आप चाहो तो 2150 और 2200। इस तरीके से आप ट्रेलिंग स्टॉप लॉस का इस्तेमाल करते हुए अपने टारगेट को इंक्रीज कर सकते हैं। तो यहाँ पे अगर हम फर्स्ट टारगेट की ही बात कर लें तो यहाँ पे हमारा टारगेट प्राइस कितना बन रहा है, 50 पॉइंट का, और एसएल कितना बन रहा है, एसएल बन रहा है आपका 20 पॉइंट का। तो रिस्क रिवॉर्ड भी काफ़ी हद तक हमारे फेवर में ही जा रहा है। तो इस तरीके से आप यहाँ पे ट्रेडिंग सेटअप तैयार करने के लिए आपको कैंडलस्टिक का हेल्प लेना पड़ेगा, या नहीं तो कोई पैटर्न बन रहा है, ट्रायंगुलर पैटर्न या फिर पैरेलल चैनल पैटर्न, कुछ भी पैटर्न बन रहा है तो उसका आप हेल्प ले सकते हैं। नहीं तो कैंडलस्टिक है, कैंडलस्टिक के स्ट्रेंथ को देखते हुए भी आप यहाँ पे बस यहाँ पे आपको पोजीशंस इनिशिएट करने का एक बहाना चाहिए, क्योंकि हमने ऑलरेडी देख लिया है कि momentum stocks है और मोमेंटम यहाँ पे किस तरफ देखने को मिल रहा है, अपसाइड डायरेक्शन की तरफ क्लियर कट मोमेंटम देखने को मिल रहा है। तो इसलिए आपको बाई साइड की तरफ एंट्री करने का एक बहाना खोजना, जैसे ही आपको एक सटीक बहाना या फिर एंट्री पॉइंट मिल जाता है आप आसानी से एंट्री कर सकते हैं। तो इस तरीके से आप इसमें ट्रेड कर सकते हैं। यहाँ पे अब हम दूसरे एग्जाम्पल पे आते हैं, ज़्यादा कोई कॉम्प्लिकेशंस नहीं है, काफ़ी सिंपल तरीका है जो कि मैंने आपको बता दिया। अब यहाँ पे हम आते हैं किस पे, अदानी विल्मर के डेली चार्ट पे। अब यहाँ पे भी क्या कुछ हुआ है, सेम चीज़ यहाँ पे भी हमें देखने को मिला है। इसको थोड़ा सा हम इंक्रीज कर देते हैं। अब यहाँ पे देखिए मार्केट ओपन होने के साथ ही यहाँ पे देख सकते हैं जो ग्रीन लाइन है वो स्लाइटली ऊपर निकला रेड को क्रॉस करके, और ये भी आपका 61 से ऊपर निकला है। यानी इस स्टॉक्स में हमें मोमेंटम देखने को मिल रहा था, ये हमने स्कैनर के जरिए FIND किया था, और यहाँ पे हम मैकडी और आरएसआई के जरिए भी हमें यहाँ से कंफर्मेशन मिल रहा है कि यहाँ पे हमें मोमेंटम देखने को मिलेगा आज, यानी 12 सितंबर 2022 की यहाँ पे हम बात करें दोनों स्टॉक्स की। तो चलिए यहाँ पे अब हम इसको भी 5 मिनट के चार्ट पे यूज करना चाहेंगे। यहाँ पे भी देख सकते हैं 5 मिनट का चार्ट अगर नहीं होता है तो आपको इस पे सिलेक्शन करना है और यहाँ पे आपको 5 मिनट वाले टाइम फ्रेम पे चले जाना है। और भी जिस भी ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म में आपका Demat Account है वहाँ पे मल्टीपल स्क्रीन वाला ऑप्शन आता है, आप मल्टीपल स्क्रीन वाला जाके अलग-अलग टाइम फ्रेम का चार्ट इस्तेमाल कर सकते हैं।
तो अब यहाँ पे हमने डेली चार्ट के जरिए momentum stocks को आइडेंटिफाई कर लिया। अब हम इसके बेसिस पे क्या करेंगे, अपना ट्रेडिंग पोजीशंस इनिशिएट करेंगे। तो यहाँ पे भी देखिए, यहाँ पे भी प्राइस आपका गैप अप ओपन हुआ है और पहले कैंडल के हमने हाई को भी मार्क कर लिया और लो को मार्क कर लिया, उसी के अंदर आपका तीन कैंडल ही ओपन हुआ है। तो हम वेट करेंगे, जैसे ही इसके हाई को ब्रेक करके प्राइस ऊपर निकलेगा हम बाई साइड की तरफ एंट्री लेंगे और यहीं पे निकला है लगभग यहाँ पे हम 720 के करीब बाई साइड की तरफ एंट्री लेंगे। और हमारा एसएल की अगर हम बात करें तो एसएल हमारा लगभग हो जाएगा, लेवल्स की हम बात कर लेते हैं 711 और 718 है। तो एग्जैक्ट फिगर की अगर हम बात करें तो यहाँ पे जो हमारा एंट्री बन रहा है वो 718 पे बन रहा है, 711 का हमारा एसएल हो गया। तो यहाँ पे जो हमारा एसएल है लगभग आपका 7 पॉइंट्स का एसएल है। और टारगेट प्राइस की अगर हम बात करें तो यहाँ पे हम एटलीस्ट 730, उसके बाद 740 और 750 इस तरह के टारगेट प्राइस के लिए यहाँ पे हम डेफिनेटली जा सकते हैं। नहीं तो आप प्रीवियस स्विंग हाई को भी ले सकते हो, देख सकते हो पहला स्विंग हाई आपका ये है और दूसरा स्विंग हाई ये है। तो इसके बेसिस पे भी आप अपना टारगेट आइडेंटिफिकेशन कर सकते हो। स्टॉप लॉस मेरा 7 पॉइंट का और पहले टारगेट प्राइस की अगर हम बात करें तो ये मेरा बन रहा है 12 पॉइंट का, फिर ये आपका 22 पॉइंट और ये आपका 32 पॉइंट। तो यहाँ पे देख सकते हैं पहले टारगेट प्राइस को ऑलमोस्ट इसने यहीं पे हिट कर दिया है और उसके करीब ही अभी आपका ट्रेड करता हुआ दिख रहा है। तो यहाँ पे हम आसानी से लगभग आपका 2% के करीब रिटर्न हमें आसानी से मिल गया है। और अगर ऊपर जाता अपने स्टॉप लॉस को ट्रेल करते हुए आगे इंक्रीज कर सकते हैं, ट्रेलिंग स्टॉप लॉस का भी यहाँ पे हम इस्तेमाल कर सकते हैं। तो यहाँ पे डिफिकल्ट पार्ट क्या है, momentum stocks को FIND करना, जिसको आप स्कैनर के जरिए आसानी से FIND कर सकते हैं। स्कैनर का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में रहेगा, जैसा कि मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया। उसके बाद आपको क्या करना, 5 मिनट के चार्ट पे आना और अपना यहाँ पे एंट्री FIND करना है। तो इसके जरिए आप आसानी से यहाँ पे ट्रेड अपना सेटअप तैयार कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं आपको एक और इन्फॉर्मेशन देना चाहूँगा कि अगर आप टेक्निकल एनालिसिस के बारे में सीखना चाहते हैं फ्रॉम बेसिक टू एडवांस, तो उसके ऊपर हमने अपना कोर्स लाया है जिसको आप इनरोल कर सकते हैं हमारा मोबाइल ऐप डाउनलोड करके। हमारा मोबाइल ऐप का भी लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, नहीं तो प्ले स्टोर पर भी जाके आप हमारा मोबाइल ऐप डाउनलोड कर सकते हैं। वहाँ पर आप प्राइस एक्शन से रिलेटेड सारा कुछ सीख सकते हैं, बेसिक से लेके एडवांस लेवल तक प्राइस एक्शन के बारे में बताया गया और मोस्ट इंपॉर्टेंट उसके इम्प्लीमेंटेशन पे भी फोकस किया गया और उसके जरिए जितने भी TRADING STRATEGY है उन सब के बारे में बताया गया। और आप टेक्निकल एनालिसिस, फ्यूचर ऑप्शंस, जो भी आपको वहाँ पे सही कोर्स लगता है उस कोर्स के लिए आप इनरोल कर सकते हैं। उसके साथ साथ यहाँ पे आपको वीकली लाइव इंटरेक्टिव क्लासेस मिलेगा, वहाँ पे जो भी आपको डाउट होगा वो डाउट आपको क्लियर किया जाएगा। तो आप एक बार मोबाइल ऐप डाउनलोड करके कोर्स को जरूर देखिए, अगर आपको सही लगता है तो इनरोल कीजिए, और मोबाइल ऐप का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। सो, उम्मीद करते हैं कि इस वीडियो में जो मैंने आपको कॉन्सेप्ट बताया था वो कॉन्सेप्ट आपको क्लैरिटी के साथ समझ में आ गया होगा। इससे रिलेटेड अगर आपको कुछ भी डाउट या कंफ्यूजन हो तो कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, वहां पे आपको प्रॉपर आंसर किया जाएगा। So that's all friends, video पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके इनकरेज कीजिए। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि जब भी अपना नेक्स्ट वीडियो अपलोड करें उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए और आप वीडियो को मिस ना करें। सो दैट्स ऑल फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।